Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel easemyinvestments में। फ्रेंड्स, वोडाफोन की बोर्ड मीटिंग में आज क्वार्टर थ्री के रिजल्ट अनाउंस हुए हैं। FUND raising को लेके फिर से जो है कंपनी का बड़ा प्लान सामने आया है और इस बार जो है इंटरेस्टिंगली PROMOTER भी जो है फंड इन्फ्यूज़ कर रहे हैं। तो क्या फ्रेंड्स, PROMOTER के FUND INFUSION करने के बाद SHARE की किस्मत बदलेगी, SHARE में तेजी देखने को मिलेगी? Q3 के रिजल्ट्स कैसे हैं, कंपनी का फ्यूचर आउटलुक क्या है और इस न्यूज़ पे FUND raising की स्टॉक कल कैसे रिएक्ट कर सकता है, इस बारे में डिटेल में हम बात करने वाले हैं। बोर्ड ने 14,500 करोड़ के FUND raising को अप्रूवल दिया है। इस तरह का अप्रूवल जो है लास्ट ईयर भी इन्होंने दिया था चार पाँच क्वार्टर पहले, उसके बाद में कोई मेजर FUND raising ये नहीं कर पाए। इस बार जो सबसे बड़ी न्यूज़ आई है वो 4500 करोड़ रुपए जो है PROMOTER इन्फ्यूज़ कर रहे हैं और 3.3 बिलियन इक्विटी शेयर जो है तेरह रुपये तीस पैसे के प्राइस पे कंपनी PROMOTER को इशू करेगी और 4500 करोड़ रुपए दोनों PROMOTER मिलके वोडाफोन और आदित्य बिरला कंपनी में इन्फ्यूज़ करने वाले हैं। ये न्यूज़ थोड़ी पॉजिटिव है क्योंकि PROMOTER पहले से ही हमेशा ये कहते आए हैं कि वो कोई फ्रेश FUND INFUSION नहीं करेंगे, तो PROMOTER FUND इन्फ्यूज़ कर रहे हैं, तो वाकई में ही ये पॉजिटिव भी है और कहीं ना कहीं PROMOTER का कॉन्फिडेंस भी कंपनी पे दिखाता है। और प्राइस भी जो तेरह रुपये तीस पैसे आया वो आज की क्लोजिंग से लगभग 15% के आसपास का प्रीमियम है। जो 3.38 बिलियन इक्विटी शेयर्स इशू हो रहे हैं तेरह रुपये तीस पैसे पे, वो जो वोडाफोन ग्रुप की जो कंपनी है, जो कंपनी की PROMOTER है Euro Pacific Securities Limited and Prime Metals और ओरिना इन्वेस्टमेंट पीटी की जो आदित्य बिरला ग्रुप की एंटिटी है, उन दोनों को इशू कर दिए जाएँगे तेरह रुपये तीस पैसे के रेट पे और पैंतालीस सौ करोड़ रुपए कंपनी में इन्फ्यूज़ कर दिए जाएँगे। इसके अलावा दस हज़ार करोड़ रुपए कंपनी जो है और रेज करना चाहती है जीडीआर के through, American depository receipt, ADR, foreign currencies convertible bond, convertible debenture warrants और जो है अदर मोड से। इसी तरह का प्लान मेरे को अच्छे से याद है, पाँच छः क्वार्टर पहले भी इन्होंने दिया था कि ये जो है एडीआर और जीडीआर के थ्रू और कन्वर्टेबल डिबेंचर्स के थ्रू फंड रेज करेंगे। हालाँकि वहाँ पर कोई मेजर डेवलपमेंट हुआ नहीं और अब वो SHARE के प्राइस में भी कहीं ना कहीं दिखा है। पर मैंने जैसे पहले कहा है कि इस बार PROMOTER इन्फ्यूज़ कर रहे हैं तो वो फंड तो कंपनी को मिलने वाला है ही। इसके अलावा इंडस टावर में भी इन्होंने स्टेक सेल करी है, वहाँ से भी इनको फंड जो है आ सकता है। फ्रेंड्स, वोडाफोन के जो ऑनगोइंग कंसर्न चल रहे हैं और जो पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो है उसके बारे में थोड़ा समराइज़ करके मैं आपसे बात करता हूँ कि जो फ्रेश शेयर जो है कंपनी इशू करने वाली है और इस, इससे और इक्विटी डाइल्यूट होगी। खैर ऑब्वियसली इस तरह की कंपनी जो VODAFONE IDEA है, जितना फंड ये इक्विटी के थ्रू रेस करेंगे उतना ही इनके लिए अच्छा है, क्योंकि ये डेट रेस करने की कंडीशन में नहीं है, ऑलरेडी बुक्स पर हैवी डेट है। पर हाँ, इक्विटी की भी एक कॉस्ट होती है और वो भी बहुत हैवी होती है, क्योंकि इक्विटी से इक्विटी जो है डाइल्यूशन होगा और वैल्यूएशन एक्सपेंसिव हो जाएँगी। जब इक्विटी डाइल्यूशन होगा तो मार्केट कैपिटल बढ़ेगी और कंपनी की वैल्यूएशन एक्सपेंसिव हो जाएँगी।
FUND INFUSION जो PROMOTER कर रहे हैं, ये न्यूज़ मेरे को काफ़ी पॉजिटिव लगी है और PROMOTER का कहीं ना कहीं बिजनेस और कंपनी दोनों में कॉन्फिडेंस दिखाता है। फ्रेंड्स, एक कंसर्न मेरे को ये लगता है जो मैं बार-बार बात कर रहा हूँ कि पिछले 18 महीने से ये बातें आ रही हैं कि VODAFONE IDEA में कोई स्ट्रैटेजिक या बड़ा इन्वेस्टर आ सकता है और उसको ये साइजेबल स्टेक इशू करके एक बड़ा फंड रेजिंग कर सकते हैं। इनको पिछले डेढ़ साल में कोई भी इन्वेस्टर नहीं मिला है, कोई भी बड़ा नाम इनके साथ नहीं जुड़ा है। इसके अलावा कंपनी लगातार स्ट्रगल कर रही है अपने पीयर से कॉम्पीट करने में। इनके जो जितने भी कस्टमर हैं, या तो वो टू जी वाले कस्टमर हैं जो शायद जो है स्मार्टफोन नहीं चलाते हैं, और या फिर वो कस्टमर्स हैं जो बहुत पुराने हैं, इनके लॉयल कस्टमर कह सकते हो, और वो मिनिमम रिचार्ज इनका करा रहे हैं सौ रुपये का सिर्फ इनकमिंग के लिए, क्योंकि इनका जो ए आर पी यू है, एवरेज रेवेन्यू पर यूज़र है, वो भी एक सौ दस रुपये के आसपास है। और वो कहीं ना कहीं क्लियरली दिखाता है कि कंपनी के पास प्रीमियम कस्टमर बेस ना के बराबर है। ज़्यादातर इनके पास टू जी कस्टमर बेस है या वो कस्टमर बेस है और रिचार्ज करा के खाली इनकमिंग रख रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है क्योंकि वो कस्टमर कहीं ना कहीं अपना नंबर पोर्ट करा रहा है दूसरे कस्टमर में। यही कारण है कि VODAFONE IDEA हर महीने कस्टमर बेस को लूज कर रहा है। और सबसे बड़ा कंसर्न आज भी हैवी लॉसेज आया है, लगातार कंपनी जो है हैवी लॉसेज दिखा रही है, नेटवर्थ पूरी इरोड होती जा रही है। तो कंपनी जब तक फ्री कैश फ्लो जनरेट नहीं करती तब तक इतने टाइट कंपटीशन में कैसे सर्वाइव करेगी। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स के बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं। बहत्तर सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट आया है कंसोलिडेटेड बेसिस पे, लॉस आया है कंसोलिडेटेड बेसिस पे। लास्ट ईयर ये लॉस जो है पैंतालीस सौ करोड़ के आसपास था। रेवेन्यू भी फ्लैट आया है सत्तानवे सौ करोड़ के आसपास में, जबकि काफ़ी टैरिफ जो है बढ़े हैं, उसके बाद भी रेवेन्यू के फ्रंट पे कोई खास जंप देखने को नहीं मिली है, क्योंकि जो ये सब्सक्राइबर बेस लूज कर रहे हैं वो चीज़ जो टैरिफ हाइक हुआ उसके साथ सेट ऑफ हो जाती है। अब बात आती है फ्यूचर आउटलुक की। सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूँ कल कैसा खुलेगा स्टॉक। ऑलरेडी आज छः परसेंट की मूव देखने को मिली है, ग्यारह रुपये आठ पैसे के आसपास बंद हुआ है। PROMOTER के FUND INFUSION की न्यूज़ थोड़ी पॉजिटिव है, हो सकता है पॉजिटिव नोट पे चार पाँच परसेंट का स्टॉक ऊपर खुल जाए, पर सस्टेन करे इसके चांसेस मुझे थोड़े से कम लगते हैं। पर न्यूज़ पॉजिटिव है तो एक बार को पॉजिटिव खुल सकता है, हो सकता है थोड़ा मूव देखने को मिल भी जाए। फ्रेंड्स, अगर मैं फ्यूचर आउटलुक की यहाँ पे बात करूँ तो VODAFONE IDEA में जो सर्वाइवल इशू की बात पिछले डेढ़ साल पहले चल रही थी वो अब नहीं है, मैं इस बात को मानता हूँ। पर आप समझिए कि थोड़ा सा देखिए कि आप यस बैंक, यस बैंक का एक, एक एग्जाम्पल लीजिए कि सर्वाइव तो यस बैंक भी कर रहा है, पर इक्विटी लगातार डाइल्यूट करके फंड रेज कर रहे हैं, वैल्यूएशन इतनी एक्सपेंसिव हो गई है तो उसके सामने इनकम नहीं है, रिटर्न ऑन इक्विटी कहाँ से आएगी। तो सिर्फ कंपनी सर्वाइव तो स्टॉक मार्केट में बहुत कंपनी है जो लिस्ट है कर रही है, पर जब उनमें ग्रोथ नहीं है, बिजनेस नहीं है, प्रॉफिट नहीं है, तो शेयर का प्राइस कैसे इंप्रूव होगा, आप उस बात को समझिए। तो ऑब्वियसली सर्वाइव करेगी, ज़ीरो नहीं होगा शेयर, पर बड़ी ग्रोथ नहीं, बड़ी ग्रोथ आने के अभी कोई आसार नहीं लग रहे हैं। इश्यूज बहुत हैं कंपनी के साथ में और इस कंपटीशन में इनके लिए ग्रोथ करना तो बहुत मुश्किल है। ये अपना जो शेयर मार्केट शेयर है उसको ही बचा लें, बहुत बड़ी बात है। तो फ्यूचर आउटलुक मुझे बड़ा अनसर्टेन लगता है, मुझे नहीं लगता कोई बहुत बड़ा मूव देखने को मिलेगा। मेरा ऐसा मानना है जो नीचे के लेवल से हैं या ऊपर के लेवल पे थोड़ा फंसे हुए हैं, चौदह पंद्रह रुपये के आसपास, सोलह रुपये के आसपास ये गया था, आपका प्राइस आता है तो आप निकलने की तरफ देखें। लॉन्ग टर्म में भी मुझे कोई बहुत बड़ा जो गेम चेंजर है VODAFONE IDEA में नहीं लगता है। प्रॉफिट आपको हो रहा है, इस तरह के मूवमेंट आते हैं तो आप निकलने की तरफ देखें। फ्यूचर आउटलुक इस सेक्टर का तो पॉजिटिव है, पर VODAFONE IDEA में कुछ भी अब ऐसा नहीं बचा है। डेढ़ साल से कोई बड़ा इन्वेस्टर इनको नहीं मिला है। मुझे नहीं लगता दस हज़ार करोड़ का जो प्लान इन्होंने इस बार भी दिया है, PROMOTER का पैसा तो आ ही जाएगा, वहाँ पर कुछ ये मेजॉरिटी ऑफ कोई बड़े इन्वेस्टर को जो है यहाँ से फंड रेज कर पाएंगे। मेरे को बहुत अनसर्टेनिटी लगती है। थोड़ी सी POSITIVE NEWS है तो इसके बेस पे हो सकता है कल स्टॉक पॉजिटिवली रिएक्ट करे, पर शॉर्ट टू मीडियम टर्म में भी मुझे कोई बहुत बड़ा मूव नहीं लगता और लॉन्ग टर्म आउटलुक भी बहुत अनसर्टेन लगता है। हर उछाल में निकलने की तरफ देखेंगे तो आप फ़ायदे में रहेंगे। VODAFONE IDEA में अभी भी बहुत प्रॉब्लम है, किसी भी तरह से ना मा-, ना कंपनी कंपटीशन में सर्वाइव कर पा रही है, रही है, ना कस्टमर बेस जोड़ पा रही है और ना ही जो इनका ऑलरेडी इनके पास जो सब्सक्राइबर है उसको रिटेन कर पा रही है। तो बहुत अनसर्टेनिटी है, उछाल में अगर आप निकलोगे तो इस तरह के स्टॉक में सुखी रहोगे। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने YouTube channel easemyinvestments को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.